ये गाईज वेलकम टू माई नीव ब्लोग आप सब कैसे हो आई हपकी आपकी सब बढ़ी होंगे स्वस्थ होंगे मस्त होंगे अपने अपने कामों में बिल्कुल ही व्यस्थ होंगे तो आज हम जानेंगे ऐसे फल के बारे में जो की सभी के आंगन में प्राय पाया जाता है सहर हो या गां हो जी हाँ दोस्तों मैं बात कर रहूं पपीते की जो की सभी के आंगन में पेड़ उसके रहता ही रहता है तो आज जानेंगे हम उसके फायदे उसके कितने फायदे हैं सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा उसे पहला आप चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर दे और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दे तो चलिए चलते हैं वीडियो में आज कल हम अपनी भागदोड भरी जिंदगी में अपने शेहत का खयाल रखना भूल जाते हैं परनतु हमें अपने शेहत का रख रखाव में ध्यान रखना चाहिए हमें अपने खाने में कुछ ऐसा खाना भी खाना चाहिए जिससे हम स्वस्त रहें और बिमारियों से दूर रहें फलों के शेवन से हमारे शेहत को अंगिनत फायदे होते हैं क्योंकि फलों में वे शभी पोसकत तो पाये जाते हैं जो शरीर के बहतर काम काज के लिए जरूरी है ऐसा ही एक फल है पपीता जिसे खाने से हमें कई परकार के शारिरिक लाब मिलते हैं इसमें कैलोरी की मातरा कम होती है और फाइवर की मातरा अधिक होती है बिसे शग्यों के अनुशार इसे खाने का सही समय शुबह खाली पेट खाना है पपीता में फाइबर की मात्रा अधिक होने के कारण या हमें वजन कम करने के साथ साथ कोलेस्ट्रोल को कम करने में भी सायक होती है पपीता में विटामिन A, C और K का भंडार है ये शरीर से विशाक्त पद्दार्थ को निकाल कर रोग पति रोधक छमता को बढ़ाने में मदद करता है और बीमारियों और अन्संक्रमन से दूर रखता है यदि आप अपना वजन कम करना चाहते हैं तो यह आपके लिए बहतर विकल्प है आप प्रति दिन सुबह उठकर खाली पेट पपीता अवश्य खाएं इसमें फाइबर से भरपूर और कैलोरी में कम होन करने के कारण यह आपके पेट को फुल रखेगा पपीते में विटामिन सी पोटेशियम एंटियोक्सिडेंट और फाइबर की मौजदगी होती है जो धमनियों में ब्लड के संचार को बढ़ावा देती है और सरीर में कोलेस्ट्रोल को कम करती है जिससे हिर्दय रोगों और स्ट्रोक जैसे लक्षन को कम करने में मदद मिलती है पपीते में दर्द नाशक एक तत्व पाया जाता है जिसे पैपिन एंजाइम कहते हैं इसे प्रकृतिक दर्द नाशक भी कहा जाता है यह हमारे शरीर से सूजन को भी कम करता है इसमें कई तरह के विटामिन होने के में ऑनकों के लिए भी काफी लावदायक है इसके सेवन से तवचा को फायदा भी खोता है इसमें विटामिन सी होने के कारण इसमें विटक एरोटीन एयुमलायकोपीन जैसे कैरोटीन सामिल हैं जो हमारे तवचा में चमक लाता है यही वज़ा है कि इसके इस्तमाल से जुरियां और उम्र बढ़ने के लक्षनों को कम करने में मदद मिलती है पपीता लीवर के लिए भी काफी लाब दायक है पपीता लीवर को मजबूती परदान करता है आप पपीते को नीमू के रश के साथ सुबह-शुबह सेवन कर शकते हैं इससे आपको काफी फायदा होगा कैंसर से बचाव के लिए भी पपीते का सेवन करना फायदेमंद रहता है इसमें कैंसर के इलाज में परियुक्त होने वाले तत्तों पाये जाते हैं जो कैंसर के इलाज और बचाव में कालगर हो सकते हैं आई होप कि आप सबको यह वीडियो अच्छे लगा होगा तो इसी तरह के वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो मिलते हैं एक और नई जानकारी के साथ नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए अपना ख्या लखे स्वस्त रहें बाई बाई ज हिन जय भारत